Hi friends, R foody and Vlogs में आपका स्वागत है। क्या आप भी किचन की टॉवेल को लेकर परेशान रहते हैं? देखिए, किचन की टॉवेल अक्सर बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। ये देखिए, मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। पानी गर्म हो गया है अच्छे से। अब इसमें हमने डिटर्जेंट पाउडर ऐड कर दिया है एक चम्मच के करीब। और ये नींबू है, नींबू मैंने इसमें ऐड कर दिया है। नींबू जो यूज हो जाता है वो छिलके हैं, मैंने दो ऐड किए हैं इसमें, दो टुकड़े ऐड कर दिए हैं और इनको अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए, ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा मिक्सर, तब इसमें हम किचन की टॉवेल डाल देंगे। ये देखिए, क्योंकि किचन के कपड़े बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, चिकनाई वगैरह होती है तो उसमें ऐसे साफ़ नहीं होते हैं। इनको आप आराम से ऐसे रख दीजिए। ये देखिए, मैंने डुबा दिया है पूरा, इसको रख दिया है। ये देखिए, ये ठंडा हो गया है एकदम, जैसे मैं इसको छू पा रही हूँ। देखिए, बिल्कुल भी गर्म नहीं है अब ये, बस गुनगुना सा पानी है। इसको मैंने रख दिया था इसी तरीके से। अब इसको हम साफ़ करेंगे इसी तरीके से। बहुत अच्छे से सफाई हो जाती है इससे, बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। अभी आप खुद ही फ़र्क देखेंगे इसमें कि कैसे होता है। ये देखिए कितनी गंदगी छूटी है इसमें। ये देखिए, अभी इसको मैं और साफ़ करूँगी। ये देखिए, मैंने धो के इसको अच्छे से सुखा दिया है, सुखाने के लिए रख दिया है, यहाँ पे टंगी है। ये देखिए, टॉवेल सूख चुकी है। देखिए कितनी ज़्यादा साफ़ हो गई है, आप खुद ही फ़र्क देखिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you.